Hello friends, welcome back on my YouTube channel. तो दोस्तों, ये इस ड्रामा की एक्सप्लेनेशन का पार्ट नंबर 21 है। अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक भी क्या कीजिए। लास्ट एपिसोड में हमने देखा था जब डोयुन उरी से मिलने के लिए आया था तब गुनवा इन दोनों को साथ में देख लेती है। वो गुस्से में उरी के पास जाती है और उससे कहती है कि तुम यहाँ पे क्या कर रही हो, अभी के अभी घर जाओ। उरी उदास होकर के डोयुन की तरफ देखती है। तब डोयुन गुनवा से कहता है, बच्चे के ऊपर क्यों गुस्सा उतार रही हो। खैर वो उरी से कहता है, बाय बाय दोस्त, हम फिर से मिलेंगे, अभी तुम घर जाओ। उरी उसकी मॉम को गुस्से वाला फेस दिखाते हुए वहां से ही चली जाती है। डोयुन गुनवा से कहता है, बहुत टाइम हो गया मिले हुए। गुनवा कहती है, अगर तुम ये सब कुछ करके आ रहे हो। डोयुन कहता है, शायद उसने तुम्हें बताया नहीं, मैं अपनी दोस्त से मिलने के लिए आया था, हम दोनों दोस्त हैं। गुनवा कहती है, यही पूछ रही हूँ कि आखिर ये सब कुछ क्यों कर रहे हो। दूर से आंटी इन दोनों को देख लेती हैं। डोयुन कहता है, तुम हमेशा मुझे देख के गुस्सा हो जाती हो, चलो कोई बात नहीं, मैं तो खुश हूँ तुम्हें हेल्दी देख करके और तुम्हारी फैमिली को खुश देख करके। फिर मिलते हैं दोबारा। तभी आंटी वहाँ पे आ जाती है। डोयुन बस आंटी से हेलो बोलता है और वहाँ से ही चला गया था। गुनवा को परेशान देखा आंटी पूछती है कि हुआ क्या है। खैर घर पे भी आंटी पूछ रही थी, आखिर तुम डोयुन को कैसे जानती हो। गुनवा बता देती है, उरी को बेहोश होते टाइम उसी ने बचाया था। आंटी कह रही थी क्या बस इतना ही है। गुनवा कहती है हाँ और कुछ भी नहीं, मगर आंटी को कुछ तो दाल में काला लग रहा था। गुनवा उरी से जाके पूछती है, क्या ये वही लंबे अंकल है जिनकी तुम बात कर रही थी। उरी हाँ बोलती है। गुनवा कहती है, उरी आगे से तुम उन अंकल से नहीं मिलोगी। उरी कहती है, मैं तो मिलूंगी। गुनवा मना करती है। उरी कहती है, I hate you, अब मैं आपके साथ दोस्त नहीं हूँ। गुनवा परेशान होती है। आगे आंटी गुनवा से कहती है, मेरी मिस ओ से बात हुई थी, मुझे पता चला है कि इंस्पेक्टर चा की फैमिली कैसी है। आंटी कहती है, मुझे इंस्पेक्टर चा बहुत पसंद है, मगर मैं उन्हें उनकी फैमिली से छीन तो नहीं सकती हूँ। सच तो यही है कि इंस्पेक्टर चा की फैमिली तुम्हें एक्सेप्ट नहीं करेगी, और अगर उन्होंने तुम्हें एक्सेप्ट कर भी लिया तो वो उरी को कभी नहीं अपनाएंगे, और मैं भी नहीं चाहती हूँ कि उरी उस फैमिली में जाए। गुनवा परेशान हो गई थी। तो वहीं दूसरी तरफ यूजिन वो तेजन के पास जाकर के कहती है, मुझे पता चला है कि तू माँ से मिला था, मुझे पता है कि तू उनसे नाराज है, मगर तुझे उनके साथ ऐसा बिहेव नहीं करना चाहिए था, एक बार उनकी बात तो सुन लेता। तेजन यूजिन से कहता है कि वो मेरी माँ नहीं है और तुम्हें उनके साथ रिश्ता रखना है तो शौक से रखो, अगर मुझसे कुछ भी कहने की जरूरत नहीं है। यूजिन कहती है, माँ सिर्फ एक चांस चाहती है, वो हमारे साथ अच्छे से रहना चाहती है। तेजन कहता है, कैसे, क्या पैसों की मदद से? तो बता देना मुझे उनके पैसों की कोई जरूरत नहीं है। यूजिन कहती है, तो तू क्या कहना चाहता है, मैं मेरी माँ के साथ हूँ सिर्फ पैसों की वजह से, तुझे जो करना है तू वो कर, मुझे लगा तू परेशान होगा तो तेरे पास चली जाऊँ। यूजिन गुस्से में वहां से चली जाती है। खैर अब इस सबसे परेशान होकर तेजन ड्रिंक करने के लिए चला गया था। उसने गुनवा को बुलाया था। गुनवा देखती है कि आज तेजन ने फिर से कुछ ज्यादा ड्रिंक कर ली है, तो उसे रोकने के लिए गुनवा ड्रिंक करने लगती है। तेजन कहता है, तुम ये क्या कर रही हो? गुनवा कहती है, ज्यादा से ज्यादा क्या होगा, बेहोश होंगी या फिर मर जाऊंगी, एम्बुलेंस बुला लेना। तो अब तेजन को रुकना ही पड़ता है।
यहाँ से लौटते वक्त तेजन गुनवा से कह रहा था, मैं उरी के साथ गलत कर रहा हूँ, उसकी माँ को बार बार बुला लेता हूँ। गुनवा कहती है, शायद मैं ही बुरी माँ बनती जा रही हूँ। तेजन गुनवा को गले लगा लेता है उसे कंफर्ट कराने के लिए। खैर वहीं दूसरी तरफ आंटी का दिमाग अलग ही चल रहा था। जिन डोयन ने सुन्युक को भी बचाया, उरी को भी बचाया, इसका मतलब जरूर कुछ तो है। तो वहीं दूसरी तरफ डोयन काफी सोचने के बाद जुनोई से कहता है, मैंने डिसाइड कर लिया, मैं शादी करने वाला हूँ। कहता है, क्या कह रहा है? डोयन कहता है, कितना ही सोच लूं, मैं ऑफिसर मो से दूर नहीं रह सकता, इसीलिए मैं उनसे शादी करना चाहता हूँ और मैं नहीं देख सकता कि वो चा तेजन ऑफिसर मो को मुझसे दूर लेके जाए। चुनोई कहता है, तूने चेयरमैन जिनके बारे में सोचा है? डोयन कहता है, ऑलरेडी सोच लिया, उन्हें तो अभी मेरा हिसाब बराबर करना है, मैंने भी तो उनकी और मिसियो की शादी के लिए हाँ बोला था, तो उन्हें भी हाँ बोलना ही होगा। तो आगे डोयन आंटी को मिलने के लिए बुलाता है। आंटी कहती है, शुक्रिया बुलाने के लिए, मुझे भी बहुत सारे सवाल पूछने थे। डोयन कहता है, मैंने अंदाजा लगा लिया था, तो पूछिए आपको क्या पूछना है। आंटी कहती है, तुम मेरी बेटी मुँह गुनवा को कैसे जानते हो? डोयन सीधे बोलता है, मेरे दिल में ऑफिसर मो के लिए फीलिंग्स हैं। आंटी हैरान होती है और डोयन से कहती है, तो क्या वो सिंगल मदर जिसके बारे में तुम मुझसे बात करते थे वो मेरी ही बेटी है? डोयन हाँ बोलता है। आंटी पूछती है, तुम मेरी बेटी से मिले कैसे थे? डोयन कहता है, ऑफिसर मो ने मेरी जान बचाई थी। वो आंटी को डिटेल में उसकी स्टोरी बताने लगता है और कहता है कि आप तो मेरी स्टोरी को बहुत अच्छे से जानती हैं और ये भी कि मैं ऑफिसर मो के लिए कितना ज़्यादा फील करने लगा हूँ। मैं बस पागलों की तरह मुगुनवा को खुश देखना चाहता हूँ, उसे प्रोटेक्ट करना चाहता हूँ, बस उसके साथ रहना चाहता हूँ। आंटी कहती है, गुनवा किसी और को लाइक करती है। डोयन कहता है, हाँ पता है मुझे। आंटी कहती है, फिर ये सब कुछ? डोयन कहता है, पता नहीं मुझे, अब मैं अपना दिल आपको बाहर निकाल के कैसे दिखाऊं, उसे बस देखते ही मैं बहुत ज्यादा खुश हो जाता हूँ, मगर वो मुझसे सीधे मुंह बात भी नहीं करती है। उन दोनों की शादी थोड़ी ना हुई है अभी तक, तो मैं गिव अप नहीं करने वाला हूँ, भले ही वो मुझे मना करती रहे। आपको तो पता ही है कि मैं कितना जिद्दी हूँ, इसीलिए मैं चाहता हूँ प्लीज मेरी हेल्प कीजिए और सीरियसली मेरे बारे में भी सोचिए। वहीं दूसरी तरफ पुलिस स्टेशन में हर कोई अपनी माँ की बात करने लगता है और तेजन को बुरा लग रहा था, इसीलिए वो अंदर चला जाता है। गुनवा उसके पीछे जाती है और उससे कहती है, आपको अपनी माँ के बारे में बात करनी चाहिए, कुछ भी हो आखिरकार वो आपकी माँ है। तेजन कहता है कि बस हो गया, कोई बात नहीं करनी। गुनवा जाने लगती है, तब तेजन उसे रोक करके कहता है कि हर माँ एक जैसी नहीं होती है और मेरी माँ बहुत अलग इंसान है। खैर आगे काम के बाद ये लोग कहीं जा रहे थे, तब तेजन गुनवा से कहता है, तुम इतनी धीरे क्यों चल रही हो? तब गुनवा कहती है, क्यों मैं धीरे नहीं चल सकती, आखिर आप इतनी जल्दी में क्यों हैं, आपको आजू बाजू भी देखना चाहिए। एक्चुअली वो यहाँ पे शादी की बात कर रही थी। वो तेजन से कहती है, आपको अपनी फैमिली और मेरे बारे में भी सोचना चाहिए, जल्दबाजी में सबको हर्ट ही होगा। खैर आगे इस चीज़ को लेकर के दोनों के बीच में काफ़ी आर्ग्यूमेंट्स होते हैं, मगर गुनवा तेजन को समझा ही देती है कि उन्हें जल्दबाजी नहीं करनी है, बल्कि धीरे धीरे सबको साथ में लेके आगे बढ़ना है। तो अब आगे गुनवा जब घर पहुंचती है तब आंटी उससे डोयन के बारे में पूछने लगती हैं। गुनवा तो अभी भी अवॉइड कर रही थी, मगर आंटी कहती है, उसने मुझे खुद बताया है कि वो तुम्हें लाइक करता है और तुम्हारे लिए कुछ भी कर सकता है, क्या तुम्हें नहीं पता था? गुनवा कहती है, वो बहुत जल्द थक जाएगा। तब आंटी कहती है, मैं उसके यहाँ काम करती थी, उसे बहुत अच्छे तरीके से जानती हूँ, उसने बताया था मुझे वो एक सिंगल मदर से प्यार करने लगा है, उसने एडवाइस भी मांगी थी मुझसे, वो बहुत ज़्यादा सीरियस है।
गुनवा कहती है, तो अब आप ये मुझे क्यों बता रही हैं? आप क्या चाहती हैं कि मैं उसे डेट करूं? आंटी कहती है, मेरे कहने का मतलब है तुम उसे बस ऐसे ही दूर मत करो, उसका कर्जा है हमारे ऊपर। गुनवा कहती है, क्या यही कि उसने उरी की जान बचाई है? आंटी कहती है, सिर्फ उरी नहीं, उसने सुनयुक को भी बचाया था। गुनवा कहती है, क्या? आंटी बता देती है कि सुनयुक वाला केस डोयुन ने ही सेटल कराया था। तो अब अगले सुबह गुनवा उरी से माफी मांगती है और उससे कहती है, अब तो हम दोस्त हैं। उरी कहती है, हाँ। गुनवा पूछती है, क्या तुम्हें सच में वो लंबे अंकल इतने पसंद हैं? उरी कहती है, हाँ, वो मेरे साथ खेलते हैं, मेरे लिए बाईसाइकिल लेकर के आए, इसीलिए वो मुझे बहुत पसंद है। फिलहाल तो गुनवा उरी से कुछ भी नहीं कहती है। खैर वहीं दूसरी तरफ यूजन वो जाकर के दादी माँ को बता देती है, तेजन तो आपको बताएगा नहीं, मगर मैं बता देती हूँ कि तेजन ने ऑफिसर मो को प्रपोज कर दिया है। दादी तो कुछ ज्यादा ही परेशान हो जाती है और फिर यूजन तेजन के रूम में जाती है कि तुझे दादी माँ बुला रही है। तो अब अगले दिन दादी ने गुनवा को मिलने के लिए बुलाया था। गुनवा नर्वस थी। तेजन कहता है, घबराओ मत, मैं तुम्हारे साथ हूँ। अब गुनवा तेजन के साथ अंदर जाती है। वो ऐसे ही नर्वस थी। आगे जब वो दादी और तेजन के डैड से मिलती है तब भी वो बहुत ज्यादा घबराई हुई थी। ऊपर से दादी बात कम कर रही थी और अपनी जबान से ही गोलियां चला रही थी। वो सीधे गुनवा से कहती है, मैं तो तुमसे नहीं मिलना चाह रही थी, मगर क्या करें, हमारा तेजन कुछ ज्यादा ही जिद्दी है। तेजन कहता है, प्लीज। अंकल तेजन को शांत कराते हैं और उसके बाद गुनवा से कहते हैं, हमारी फैमिली के बारे में ही तो तुम्हें पता ही होगा। गुनवा हाँ कहती है। दादी कहती है, देखो मुझे मेरी बहू से कुछ ज्यादा ही उम्मीदें थी, शायद इसीलिए कुछ ज्यादा बुरा लग रहा है। तेजन दादी से कहता है, प्लीज। दादी कहती है, तो क्या मुंह बंद करके बैठूं? उससे सारी बातें क्लियर करनी है और उसका जवाब भी चाहिए। दादी तो सीधे गुनवा से पूछती है, तुम्हारी बेटी कितने साल की है? गुनवा सात साल की बताती है। दादी कहती है, लगता है तुम्हारी शादी छोटी उम्र में हो गई थी, वरना हमारे घर के बच्चे तो अभी तक कुंवारे हैं। मैं साफ कहती हूँ, मुझे तो ये रिश्ता मंजूर नहीं है, मगर ये जिद पे अड़ा है तो अब आशीर्वाद देना ही पड़ेगा। मुझे ये बताओ, क्या तुम्हारी माँ तुम्हारी बच्ची का ध्यान रख लेगी? गुनवा कहती है, मैं समझ नहीं पाई। तेजन कहता है, दादी माँ। तब दादी कहती है, तेजन हमारी थर्ड जनरेशन का एक लौता बेटा है, अब उसकी खुशी के लिए मैं एक पहले से ही शादीशुदा लड़की को एक्सेप्ट तो कर रही हूँ, मगर उसके बच्चे को एक्सेप्ट नहीं कर सकती, इसीलिए शादी के बाद बिना बच्चे के ही यहाँ आना पड़ेगा। तेजन को बहुत ज्यादा गुस्सा चढ़ रही थी उसकी दादी के ऊपर। तब दादी गुनवा से कहती है, तुम्हारी माँ अगर मेरी जगह होती तो वो यही करती। गुनवा कहती है, मैं समझ गई आप क्या कहना चाहती हैं, मुझे लगता है अब चलना होगा। गुनवा जाने लगती है और तेजन दादी से कहता है, आप ऐसा कैसे कर सकती हैं? वो गुनवा को जाने से रोकता है। गुनवा कहती है, अभी नहीं, बाद में। वो वहां से ही चली जाती है। अब तेजन आकर के दादी के ऊपर गुस्सा उतारता है, सीधे मना कर देती, आपको उससे ये सब कुछ कह के उसे हर्ट करने की क्या जरूरत थी? दादी कहती है, जब हम कुछ सेक्रीफाइस कर रहे हैं तो उसे भी कुछ सेक्रीफाइस करना होगा। तेजन कहता है, आप जानती हैं कि मैं उससे प्यार क्यों करता हूँ? इसलिए क्योंकि वो एक ऐसी माँ है जो अपने बच्चे को कभी नहीं छोड़ेगी। तो अब आप मेरी बात भी ध्यान से सुन लीजिए, मैं उससे ब्रेकअप नहीं करने वाला हूँ और मरते दम तक उसका और उसकी बच्ची का ख्याल रखूंगा। दादी गुस्सा होती है, मगर तेजन तो वहां से निकल गया था। वो गुनवा को कॉल ट्राई कर रहा था मगर वो फोन नहीं उठा रही थी। खैर गुनवा तो अकेले ड्रिंक करने के लिए चली गई थी। वो तो मिस ओ से सुनयुक को पता लग जाता है और वो गुनवा के पास पहुंच जाता है। उससे कहता है, क्या तुम मरना चाहती है जो ड्रिंक कर रही है?
खैर वो गुनवा से कहता है, क्या हुआ, उसकी दादी ने मना कर दिया? गुनवा कहती है नहीं, उन्होंने तो हाँ कह दी। सुनुक कहता है तो फिर क्या हुआ? गुनवा बता देती है कि उन्होंने उरी को छोड़ने के लिए कहा। वो रोने लगती है। सुनुक को भी गुस्सा तो चढ़ रही थी। गुनवा कहती है मैं एक बुरी माँ बनती जा रही हूँ, मुझे पता था कुछ ऐसा ही होगा, फिर भी मैं क्यों आगे बढ़ी, मुझे मेरी बच्चे के लिए बहुत ज़्यादा बुरा लग रहा है। गुनवा बहुत ज़्यादा परेशान और हर्ट थी। आगे जब वो उरी को देखती है तो बहुत ज़्यादा रोने लगती है। तो तेजन भी घर लौट आया था और वो बहुत ज़्यादा परेशान था। खैर अगली सुबह गुनवा वो जिम पहुंच जाती है अपना गुस्सा उतारने के लिए। वो बॉक्सिंग करती है और उसके बाद वहीं बैठ के काफ़ी ज़्यादा रोने लगी थी। तभी डोयुन आता है और वो गुनवा को रोता हुआ देख करके काफ़ी गुस्से में उसके पास जाकर के कहता है, क्या तुम रो रही हो? वो भी उस चाहते जिनकी वजह से। गुनवा जाने लगती है। तब डोयुन कहता है, आखिर तुम उस इंसान की वजह से क्यों रो रही हो? गुनवा उससे हाथ छुड़ाती है और चेंज करने के लिए चली गई थी। डोयुन को तेजन के ऊपर बहुत गुस्सा आ रहा था। खैर गुनवा चेंज करके आती है तो कहता है अब कम से कम पानी तो ले लो, इसीलिए तो मैं इंतजार कर रहा था। गुनवा अवॉइड करके जाने लगती है और तभी वहाँ पे तेजन आ जाता है। वो गुनवा से बात करना चाह रहा था मगर गुनवा उसे भी अवॉइड करके चली जाती है। डोयुन तेजन से कहता है तू उसे छोड़ क्यों नहीं देता, वो तेरी वजह से इतना ज्यादा रो रही थी, तू सच में एक सिर दर्द है। खैर डोयुन तो तेजन के ऊपर इतना ज्यादा गुस्सा था कि वो जुनोई से कहता है मुझे जल्द से जल्द ऑफिसर हुआंग से मिलना है। खैर वहीं दूसरी तरफ गुनवा इतनी परेशान थी कि उसका तो काम में भी ध्यान नहीं था। चीफ ली तेजन से कहते हैं तुम्हें अपनी पार्टनर का ध्यान रखना चाहिए। तेजन गुनवा से जाके बात करने की कोशिश करता है। गुनवा उससे माफ़ी मांगती है। तेजन कहता है माफ़ी तो मुझे मांगनी चाहिए, मुझे तुम्हें अपने घर लेके ही नहीं जाना चाहिए था। प्लीज़ दादी ने जो कुछ भी कहा उसे दिमाग से निकाल दो। गुनवा कहती है कैसे निकाल दूँ? तेजन कहता है तो इस बात को ध्यान से सुनो कि मैंने अपना माइंड चेंज नहीं किया है और ना ही कभी करूँगा। गुनवा कहती है इस बारे में बाद में बात करते हैं। वो चली जाती है। वहीं दूसरी तरफ डोयन ऑफिसर हुआंग से मिलने के लिए गया था। वो तेजन के बारे में ही मालूम कर रहा था। तब उसे ऑफिसर हुआंग से पता चलता है कि उसके डैड भी तेजन के बारे में मालूम कर रहे थे। वो हैरान होता है ये जान करके। तो वहीं काम के बाद गुनवा और तेजन आपस में बात कर रहे थे। तेजन दोबारा से गुनवा से माफी मांगने लगता है और उसे समझाने लगता है। तब गुनवा कहती है मैं आपकी दादी को अच्छे से समझ सकती हूँ, मेरी पहले एक बार शादी हो चुकी है और एक बच्चा भी है। तेजन कहता है गुनवा। गुनवा कहती है मगर फिर भी उनसे सुन करके काफी ज्यादा हर्ट हुआ। वो तेजन से कहती है मैंने पूरी रात इस बारे में सोचा, आखिर मुझे क्या करना चाहिए, क्या सही होगा, तो चलिए हम यहीं रुक जाते हैं। तेजन कहता है मुँह गुनवा। गुनवा कहती है आपके लिए भले ही मैं पहले आऊँ मगर मेरे लिए हमेशा उरी पहले आएगी, सब मेरी ही गलती है। तेजन कहता है नहीं गलती मेरी है। गुनवा कहती है आपकी गलती नहीं है, मैं अपनी बेटी के लिए बहुत ज़्यादा गिल्टी महसूस कर रही हूँ और मैं आपकी फैमिली और आपके बीच में भी नहीं आना चाहती हूँ। तेजन कहता है मगर मैंने दादी माँ से ऑलरेडी कह दिया है कि मैं तुम्हारा और उरी का ध्यान मरते दम तक रखने वाला हूँ। गुनवा कहती है उरी मेरी बेटी है तो आप उसका ध्यान क्यों रखेंगे, उरी सिर्फ मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। शुक्रिया हर चीज़ के लिए, मैं बहुत खुश थी। मगर यहीं रुक जाते हैं जब हमारे पास बुरी यादों से ज़्यादा अच्छी यादें हैं। गुनवा ये कह करके चली जाती है, मगर तेजन के साथ बिताए पलों को याद करके वो बहुत ज़्यादा हर्ट थी। जब घर लौटती है तो देखती है उरी तो उसका बाहर ही इंतजार कर रही थी। वो रियलाइज करती है कि उसकी बेटी के ऊपर वो ध्यान ही नहीं दे पा रही थी। वो बहुत गिल्टी महसूस कर रही थी। वो उरी से पूछती है, क्या तुम मेरे साथ कहीं चलना चाहती हो? उरी कहती है, सब अपने पेरेंट्स के साथ सुपरमार्केट जाते हैं, मगर मैं नहीं गई, तो क्या आप मेरे साथ चलेंगी? गुनवा उरी के साथ सुपरमार्केट जाके आती है। तो वहीं दूसरी तरफ मिस हियो आज डोयन से साफ बात करती है, मुझे पता है जिस लड़की को तुम पसंद करते हो वो एक सिंगल मदर है और एक पुलिस ऑफिसर भी, तो क्या तुम तुम्हारे डैड की परवाह किए बिना उससे शादी करना चाहते हो? डोयन साफ कहता है, ये उसका मैटर है तो इससे दूर रहिए। सो वहीं दूसरी तरफ तेजन कुछ ज्यादा ही ड्रिंक करके घर वापस लौटा था, जिससे सबका अंदाजा हो गया था कि शायद इसका ब्रेकअप हो चुका है। खैर अगली सुबह मिस ओ तेजन को समझाती है, गुनवा एक माँ है और इस समय वो हर्ट है, तो अगर वो कुछ भी गलत कह दे तो उसे दिल से मत लगाना। तेजन कहता है, मैं समझ गया। तो स्टेशन में तेजन गुनवा से पूछता है, क्या तुम ठीक हो? गुनवा कहती है, हाँ मैं ठीक हूँ। तेजन कहता है, हाँ तुम हमेशा ठीक ही रहती हो। वो मुस्कुरा के वहाँ से चला जाता है। खैर आगे गुनवा चीफ ली से जाकर के अकेले में कुछ बात करती है। उसके बाद तेजन आकर के गुनवा से पूछता है, आखिर तुमने चीफ ली से क्या बात की? मगर गुनवा तेजन को नहीं बताती है। खैर इसी के साथ ये वाले पार्ट की एक्सप्लेनेशन यहीं पे कंप्लीट होती है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching, मिलता बहुत जल्द।